तो आप टॉयलेट भी फ्री में नहीं जा सकते। ये स्थिति कांग्रेस ने कर दी है। इसलिए कहा जाता है कांग्रेस जहाँ जहाँ भी आई वहाँ महंगाई, लूट और बर्बादी लाई।
ये हिमाचल की कांग्रेस सरकार की आर्थिक दिवालियापन को प्रदर्शित करता है।
कांग्रेस पार्टी की हिमाचल की सरकार अगर टॉयलेट पे भी टैक्स लगा रही हो तो इससे ज्यादा असंवेदनशील सरकार नहीं हो सकती।
राहुल गांधी का खटाखट मॉडल अब अपने चरम पर पहुंच चुका है, जहां पर दूध, पानी, बिजली, पेट्रोल, डीजल के बाद अब कांग्रेस की सरकार टॉयलेट पर भी टैक्स लगाकर जनता पर मार करेगी। वैसे तो इन्होंने वादा किया था फ्री में ये देंगे, फ्री में वो देंगे, फ्री में पानी देंगे, फ्री में बिजली देंगे, और अब तो आप टॉयलेट भी फ्री में नहीं जा सकते। ये स्थिति कांग्रेस ने कर दी है। इसलिए कहा जाता है कांग्रेस जहाँ जहाँ भी आई वहाँ महंगाई, लूट और बर्बादी लाई। हिमाचल में आज किस प्रकार की आर्थिक स्थिति बन चुकी है कि वहाँ पर वेतन और पेंशन देने की स्थिति नहीं बची है। वहाँ पर पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ा दिए गए, वहाँ पर बिजली के दाम बढ़ा दिए गए। अब himachal pradesh में जहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार हुआ करती थी तो हम तो मुफ्त पानी देने की बात करते थे। अब सबको सौ रुपये पानी के कनेक्शन का बिल तो जाता ही है, अब सीवरेज का बिल भी जाएगा, तीस परसेंट होगा पानी के बिल का। और उसके अलावा जो शहरी इलाकों में रहते हैं लाखों लोग, उनके टॉयलेट पर अब कांग्रेस की नज़र है। कांग्रेस ने बोला है मैं पच्चीस रुपये इनके टॉयलेट से भी ले लूँगी। तो कांग्रेस पार्टी जिस प्रकार से काम कर रही है, चाहे हिमाचल हो चाहे कर्नाटक हो, वो जहाँ जाती है लूट बर्बादी मचाती है, महंगाई लाती है। और महंगाई पर पूरे देश में उपदेश देने वाले राहुल गांधी इस टॉयलेट टैक्स पर कुछ नहीं बोल रहे हैं। मुझे लगता है कि इस आइडिया को Flush Down कर देना चाहिए।
देश भर में राहुल गांधी व कांग्रेस की वादा खिलाफी, अगर दुनिया में किसी पार्टी को वादा खिलाफी के लिए कोई अवार्ड होगा तो कांग्रेस पार्टी को वादा खिलाफी का विश्व रिकॉर्ड बनाने का अवार्ड मिलना चाहिए। वो चाहे हिमाचल की सुक्खू सरकार हो, कर्नाटका की सरकार हो या तेलंगाना की सरकार हो, जहां जहां कांग्रेस आई है उसने चुनाव से पूर्व जो जनता से वादे किए हैं उन वादों को पूरा करने की बजाय उनकी कब्र खोदकर उनको कब्र के नीचे दफना दिया गया। सुक्खू सरकार द्वारा अपने चुनाव वादों में रेवड़ियां बांटने की घोषणा की गई थी, लेकिन आज लगातार या तो छूटें वापस ली जा रही हैं या नए टैक्स लगाए जा रहे हैं। और अब तो हालात ये बन गए हैं कि शौचालय पे भी टैक्स लगा दिया गया है। ये हिमाचल की कांग्रेस सरकार की आर्थिक दिवालियापन को प्रदर्शित करता है। अभी भी हिमाचल की, कर्नाटका की, तेलंगाना की बहनें इंतजार कर रही हैं कि उनको जो महीने के ऊपर पैसा आना था वो कब आएगा। हिमाचल के किसान अभी भी दो रुपए किलो गोबर कौन उठाएगा और सौ रुपए किलो दूध, सौ रुपए लीटर दूध कौन उठाएगा, इसका इंतजार कर रहे हैं। कब हिमाचल में पांच लाख नौकरियां मिलेंगी, कब हिमाचल की जनता को तीन सौ यूनिट फ्री बिजली मिलेगी। हिमाचल इंतजार करते करते थक चुका है। रियायतें तो छोड़िए, मिली हुई रियायतें भी वापस हो रही हैं और उल्टा नए कर, नए टैक्स, नई बंदिशें लगाई जा रही हैं। हिमाचल की दुर्दशा पर जोली आड़कर वोट मांगने वाले गांधी परिवार के युवराज राहुल गांधी, प्रियंका वडेरा गांधी अब कहां हैं? क्यों नहीं जवाब दे रहे? देश समझ रहा है कि वादा खिलाफी के बादशाह के रूप में आज कांग्रेस देश के अंदर खड़ी हुई है। झूठ भी इतना बड़ा बोलो कि जनता उन पर विश्वास करना ही भूल जाए। ये स्थिति आज वहां बनी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गांधी जयंती के अवसर पर पूरे देश में दस साल पहले से स्वतंत्रता स्वच्छता अभियान के तहत हर घर में फ्री टॉयलेट की व्यवस्था कराई और न केवल घरों में बल्कि चौक चौराहों, चौपालों पे, गांव में हर जगह टॉयलेट की व्यवस्था हो, इसके लिए अभियान चलाया। और वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी की हिमाचल की सरकार अगर टॉयलेट पे भी टैक्स लगा रही हो तो इससे ज्यादा असंवेदनशील सरकार नहीं हो सकती।